पेशाशन के टीम ने लोगडाउन के चलते शेहर का पहमण का लोगों को किया जागरो पुरोना वायरिस से बचाओ के लिए पढ़ान मंतरी नरेद्र बोधी द्वारा देशवासियों से की गए जनता कर्फ्यू के आवहान पर मुरादबाद में पूरा सरयोग दिया गया आनावैशक रूप से घुम रहे लोगों को समझा कर वापत धर बेजा और कहा कि लोग डाउन में चिकिस्ता सेवा मेडिकल कि राना स्टोर फेर रोज मर्या की खाने पीने की चीजों की दुकानों को खोलने के लिए चूट दी गई है लेकिन लोग इस चूट का गलत लाकझ डां किया गया थी जाए और इसके लिए पूरी कोसिस जारी है और सजए है जैसे सब्जी की दुकान है और फ्लस जो है किराना की दुकाने दूद है पल है इसकी दुकाने ख़ुली होने के कारण'll ॉर उस व्लो बार दोज Haben तो उनके तीमारदारों को देखने आने जाने वालों का और प्लस कुछ बहुत सारे हॉस्पिटल्स हैं तो उनके स्टाफ के लोग जो हॉस्पिटल आ जा रहे हैं वो अपने नीजी भाहन का प्रयोग कर रहे हैं तो यहीं सब्जीजें हम और SSV साब चेक कर रहे हैं और पूर हैं ताकि लोगों को उनकी आवशक्ता की चीजें समय समय पे मिलती रहें कुछ जाश की गई है कितने लोग सामने आए हैं अब तक करूना के आज हमारी शे रिपोर्ट फिर निगेटिव आई है अभी तक केवल मुरादाबाद में एक जो कोरोना पाजिटिव पेशिंट है उसके अलावा कोई पाजिटिव पेशिंट अभी तक नहीं मिला है कोई अपील करेंगे सर मुराद मां बिलकुल मैं यही अपील करूंगा कि लोग घरों में रहें अधिक से अधिक लोग घरों में रहें और सोसल डिस्टैंसिंग बनाए रखें क्योंकि इसके आप भी जान ठीक है लोग डाउन में हम लोगों ने या फिर अज लोगों से चेकिंग कर रहें लोगों से अपील भी कर रहें कि अनावश्यक न लिख ले कुछ लोगों को ऐसा पी है कि अभी पूरी जानकारी नहीं हो पाई है जैसे हम उन्दू बता रहे है तो अपना फोड़े भी जा तो वो फैले नाथ उसके लिए हम लोग सभी आतियातन कदम उठा रहे हैं हम लोग यह अपील करेंगे कि अनावश्यक अभी जैसे कुछ लोग हम लोगों को निगले कि रिष्टदार क्या जा रहे हैं यह गलत है सभी लोगों को अपने घर पे रहना चाहिए यह इस बीमारी में जो भी हमको प्रिकॉशन लेनी है वो जरूर लेनी चाहिए अपने हित्मे अपने परिवार के बच्चे समाज के हित्मे जरूर लेनी चाहिए ऐसे में जो शासन का इंडिना लिया गया है उसका सभी लोग सम्म की बात में देखिए जाएगा फिलाल हमारा उद्देश यह है कि लोग घरों से ना निए